कि अज़िक कैसे हैं तो आज हम पिकंदरावाज बीटेस की दरफ जा रहे हैं हमारा एक प्रीजी का एक सेक्डेट डाउन है तो गाइडिंग है हमें इदर नीचे छोड़ा है तो उपर हम पैदल आए है तो मजीद हमें अभी उपर पैदल चाड़ना है हमारे बहुत से कावलों में रस्ता में हैं हमारे लिए एक अज़ावाज प्रीजी की तरफ रवाद हौँ है तो मेरे साथ इंजिनियर कमरान भी है तो बहुत सब्सक्राइब करते हैं उसके लाव मौसम आज प्यारा है कमरान का क्या कहते हैं इसको बारिश हो रही है तोहाना मौसम है इसके फिर जगा है चले उपर फिर खोड़ा हमने वाद करना है चलो कमरान साथ अभी काफी हमने पैदल उपर चड़ना है यह हमारा टावर नजर आ रहा है मेरे खाल में उपर मौसम बहुत प्यारा है हलकी हलकी भारिश है गर्मी का तोड़ हो गया है यह सामने दरिया के उस पर मेरा गाव है हुसेइन अबाद इस टेम हम सिकंदरबाद में हैं नीचे केकेच आपको नजर आ रहा है आगे इसकंदरबाद बीटेस पहुंच गए है आखर कर कैसा लग रहा है मौसम कैसा है कामरान सब सेब के दरख्त सेब अभी पके नहीं है बेजाहिर तो हमारे सारे सीप्यराय अब है साइट हमारी नॉर्मल है सिवाए एक सिवाए एक सेक्टर के वोल्टेश भी ठीक है लोड हमारा पासवर्ड के पेस्ट्री सेटिंग देखते हैं कि सर्च की बेटे बेंक है ठीक हो गया कि टीम तयार है अब यूपर तो 3G सेक्टर वन चेक करना है ठीक है हमारी ट्रबल शूटिंग कम्प्लीट हो गई है जी तो एंड रिजल्ट पे हम हमारा रिजल्ट ये बना कि हमारा जो 3G का पहला सेक्टर था उस पर डिसेबल पी एक अलाम था अमने जमफर रिप्लेस किये अच्छा सेक्टर हमने स्वेप करके भी देखें लेकिन एड़ एड़ एंड हमें हम इस नतिज़े पहुंचे है कि हमारे आरायू का जो जो पहले दो पोर्ट से जो हमारा पहला सेक्टर बनता है 3G का वो फाल्टी है तो इसका एक ही हल है अभी हमें रिप्लेस करना होगा दो सेक्टर हमारे हमारी जोंग की साइट है नीचे वाली उस तरफ वाली हमारी टेलनौर की साइट है और उसके साथ वाली मॉबलिंग की साइट है सकंदरबाद जाफरबाद हुसेनबाद से मुलाहिकायद राका पोशी तक हमारे पास S-COM 4G और बाकी जोंग टेलनौर मॉबलिंग के 2G सर्विस हावालेबल है और टूरिस्ट के टूरिस्ट अगर आना चाहे तो उनके लिए ये इन्फरमेशन मेरे हैं तो हमारा आज का ये इसकंदरबाद का जो टूर था वो यहां पर कंप्लीट हो चाहता है तो इंशालला जिंदगी रही तो नेक्स्ट वीडियो में आपसे मु उनके मेरे ह arrivाना ंराह आना जुझ है और तो हमारा तो हमारा कर यूजर जिए सक्क्षार थालियो उश्ट